हेलो बच्चो कैसे हो आप हसते हो ना हसते रहना और मेरे साथ हो मोर करते रहना So today we are going to learn about how to write capital H H for house देखो H for house आज हम four line की note book में capital letter H write करने वाले है देखो एह हमारी four line की note book है और हम capital letter कितने line में लिखते हैं कौन बताएगा मुझे बताओ first capital letter three line में draw करते हैं देखो one standing line दूसरी standing line और बीच में sleeping line एह हो गया हमारा capital H कौन बताएगा कौन सपेट animal है जिसका वर H से टार्ट होता है जल्दी बताओ H for आप सबको पता है जल्दी जल्दी बताओ मुझे बताओ H for horse yeah very good H for horse देखो two standing line और बीच में A sleeping line A हो गया हमारा capital H H for horse horse देखो one standing line और बीच में A sleeping line A हो गया हमारा capital H H for कौन सा body part है जिसका H से टार्ट होता है बताओ जल्दी बत्चो मुझे अपने body part पता ही ना आपको कौन बताओ मुझे H for hand H A and D hand हमें कितने hand है कौन बताओ मुझे Two hands H A and D hand H for hand चलो 1, 2, 3 देखो Two standing line और बीच में A sleeping line A हो गया H capital H H for help आप हम help करते हैं ना help करना अच्छी वात है बच्चों सब को help करनी चाहिए घर में मम्मा बापा को help करनी चाहिए और बाहर रस्ते पे कोई grandfather, grandmother होंगे तो उन्हें भी help करनी चाहिए help करना बहुत अच्छी आदत है और अच्छी बात है बच्चों ध्यान रखना सब को help करना चाहिए H for help देखो H E L P help H for help कितनी 1, 2, 3, 4, 5 वन लाइन में हमने 5 H द्रॉक किये है देखो और हमारा कौन सा body part H से start होता है बताओ जल्दी गर्ल्स जल्दी आंसर देदो जो जल्दी आंसर देगा ओ खोश्यार हो पच्चा होगा देखो H for help कितना इजी है आप जल्दी आंसर नहीं देते देदो फास्ट फास्ट H for help देखो वन स्टेंडिंग लाइन बीच में वन स्लिपिंग लाइन और अगें इस स्टेंडिंग लाइन ए हो गया capital H H for head देखो स्टेंडिंग लाइन फी लाइन में और यहां भी एक स्टेंडिंग लाइन और बीच में स्लिपिंग लाइन A हो गया capital H H for hair हमारे head पर hair होते हैं न कौन से color के होते हैं कौन बताएगा मुझे H for hair देदो जल्दे answer देदो boys कौन सा आपके hair का color कौन सा है चलो बताओ black हमारे hair black color के होते हैं और जो हमारे grand papa grand maa होती है उनके color कभी-कभी white color के होते हैं H for hair देखो यह four line की notebook है और हम capital letter three line में ड्रॉक करते हैं one, two, three और बीच में a sleeping line a हो गया capital H आप बताओ मुझे आप H से कौन सा वर्ड अगे new word आप मुझे बता सकते हो बताओ fast fast एक animal है जो पानी के किनारे भी होता है और वो wild animal है कौन बताएगा वो मुझे hippopotamus H for hippo देखो one standing line one sleeping line और अगेन one standing line a हो गया हमारा capital H H for hippo देखो ए रेड लाइन से blue line तक one standing line रेड लाइन से blue line तक one standing line और बीच में वो जो blue line है इस पे one sleeping line a हो गया हमारा capital H कौन बताएगा मुझे हमें अंडा कौन देता है चलो बताओ girls आपको पता है अंडा हमें मुर्गी देती है और मुर्गी को इंगलिश में क्या कहिते है बताओ मुझे बताओ जल्दी H E N हेन, हेन, मुर्गी को इंग्लिश में हेन कहिते है, मुर्गी हमें अंडा दिती है, देखो, ये हो गया हमारा कैपिटल ह, ह, एन हेन, चलो, लिको फास, आप भी मेरे साथ लिक रहे हो ना, लिको जल्दी जल्दी देखो, one, two, three, four, five, one, line, one line में five, ये च, राइट करना बच्च वो आच्चा भी दिखता है और हम आच्ची दर से लिख पाते हैं देखो one standing line, one sleeping line, again one standing line, ए हो गया हमारा capital H बच्चो कौन बताएगा मुझे हमारे इंडिया का national game कौन सा है जल्दी आपको पता है चलो मैं ही बता देती हो हमारा national game होकी है H for होकी देखो one standing line, one standing line बीच में A sleeping line H for होकी बच्चो आप भी मेरे साथ होम और करो आप अच्चे बच्चे हो ना अच्चे बच्चे रोज होम और करते हैं देखो आपने capital A से जीतक होम और किया है ना अच्चे बच्चे रोज होम और करते हैं और होम और करके अपनी ममा को दिखाना A से जीतक सब capital letters लिखो और अपने पापा मम्मी को दिखाओ आपको पता चल गया ना भी capital letters सिर्क 3 line में लिखते हैं और आप A से जीतक वो वीडियो देखो आपको प्रापरली समझ में आएगा capital letter कैसे लिखते हैं H for hot देखो 1,2,3,4,5 वन लाइन में 5 letter ड्रॉख करोगे तो अच्चा दिखेगा और आप अच्छी तरह से लिख पाऊगे देखो बच्चो और कौन सा नमबर है जिसका name 8 से start होता है 100 देखो वन स्टैंडिंग लाइन वन स्टैंडिंग लाइन बीच में sleeping लाइन H for 100 चलो अब आप भी मेरे साथ homework करो और रोज homework करने के लिए हमारे homework चैनल को like करो, subscribe करो और bell icon पे click करो नया homework आएगा तो गंती बजगी टिंग टिंग चलो बाई बच्चो अपना homework करना चलो बाई